सो गैज आज का हमारा टापिक है वायलेस नेटवर्क्स डवल्यू लैन तो डवल्यू लैन अगर आपने सुना है इसको क्या बोलते थे वर्ड वायरलेस लोकड ले रिया नेटवर्क तो अभी मैं जिस इंटरनेट सर्विस प्रवेडर से कनेक्शन ले रहा हूँ इन्होंने एक छोटा सा डिवाइड से रखा हुए ब्रॉट्बेंड एटल ने ठीक है तो अगर मैं उसके अंदर आपको लॉग इन करके दिखाऊं तो अभी मैं एड्मीन एड्मीन वगरा तो डवलें में क्या है SSID तो सबसे पहले SSID क्या होता है SSID होता है सर्विस सेट इडेंटिफायर तो छोटी-छोटी टर्म्स हैं इसको ध्यान से अपना ध्यान देने हैं आपको तो सबसे पहले SSID क्या होता है यह वायरलस में जो आपको वायरलस के नेटवर्क दिखते हैं आपर कि वायरलस अभी मैंने वायरलस आफ किया हूँ है मैं आन करता हूँ देखते हैं कई कनेक्शन डाउन नहीं होना चाहिए तो आपको यहां पर दिख रहा है Kings gateway यह ऐसे दो- तो theory part आप करी सकते हैं तो ssid मतलब वाइफ है तो अगर आप यहां पर जाएंगे कभी और अगर यहां पर right click करेंगे इसकी properties में जाएंगे ठीक है तो यह थोड़े changes होगा है इसमें यह windows 10 होगी ना ठीक है तो यह जो wireless का नाम दिखर रहा है इसकी को हम ssid बोलते हैं तो आगे चलते हैं हम थोड़ा सा तो wireless network आज की date में क्यों ज़रूरी है क्योंकि सभी जगा हमें cables नहीं चाहिए एक तो वैसे भी messy सा काम कर देते हैं बहुत सारी cables आज mobile के devices हैं कोई तारे थोड़ी लगाता है mobile devices में घर में, universities में, bookstore में, hotel में, coffee shop में हर जगा आज वाइरलेस यूज़ होता है मैक डॉनल्ड से लेके, domino's, railway station से लेके, airport हर जगा वाइरलेस नेटवर्क लगे हैं तो वाइरलेस नेटवर्क जो होता है और ethernet जो cable हम यूज़ करते हैं वो technology का जो code होता है उसको बोलते है 802.3 यह क्या IEEE standard है IEEE क्या होता है एक code होता है जिसे bluetooth का एक frequency होता है मतलब यह इनका क्या है code है मतलब standard code है IEEE code बोल देते हैं इसको तो जो wireless है वो 802.11 पर काम करता है जो भी जैसे wireless का कुछ भी नए आएगा तो यहाँ पर G आ जाएगा यहाँ पर N आ जाएगा तो यह changes आ रहते हैं तो 802.11 क्या है wireless standard के लिए बना हुआ code है जो fast ethernet है, giga ethernet है उसके अंदर भी क्या होता है यहाँ पर कभी G लग जाता है कि B लग जाता है तो बट यह चीज़ सेम रहती है wireless network के radio frequencies है मतलब यह radio frequency मतलब RF signal बोलते हैं इसको जहाँ पर हमें cable लगाने की जूरत नहीं है और ethernet cable में हमें cable चाहिए ठीके तो signal में यहाँ issues होते है signal interference होता है wireless में अगर आप घर का code less phone है आपके पा बनाते हैं तो यह wireless network के साथ सही से काम करते नहीं है मतलब कुछ ना कुछ radio frequency effect है जिसकी विरसे wireless signals पर थोड़ा-थोड़ा impact पड़ता है बट आज कलके devices थोड़े अच्छे हैं तो इसलिए आपको पता नहीं चलता है कहीं लोगोंने तो microwave के उपर ही wireless का device रखा होता है तो ऐस कोई दो device एकठे data send कर देते थे तो collision हो जाता था तो collision detection बोलते हैं उसे collision हो जाता था बट wireless के case में collision avoid होता है मतलब avoid करते हैं कि अगर यह data भेज रहा है तो मैं नहीं भेज सकता है इसको collision avoidance और detection कर देते हैं तो wireless में जिसके पास भी wireless की range है वह easily WLAN से connect हो सकता है बट LAN cable के अंदर में पूरी की पूरी cable चाहिए ठीक है तो यहां पर regulations है थोड़े की आपको frequency लेनी पड़ती है तो आपके जो wireless और radio frequency होती है न तो दो तरीके की होती है एक license bands होते हैं आपके एक unlicensed bands होते हैं तो license bands जैसे आपने सुना है radio मिर्ची 92.7, 94.3, red FM तो यह जो FM radio channels होते हैं जो आपकी country में FM चलता है AM यह जो क्या होता है radio frequency होती है उस signal के उपर यह गाने या कुछ ऐसा वैसा मलब चल रहे होते हैं जिससे आप अपना कोई भी device या car के अंदर उस FM पे वो frequency सेट करते हैं पुलिस डिपार्टमेंट अपनी walkie talkie जो होती है ठीक है या mobile communication सब की अलग लग frequency है सब अपने अपने radio frequency band के उपर काम करते हैं यह होते हैं license bands मतलब आप 92.7 खुद का नहीं चला सकते हैं घर पे बैठके यह 92.7 वाला यह frequency को pay कर रहा है मतलब government को 92.7 वाले मतलब यह pay कर रहे हैं कि हमें इस frequency पर radio चलाना है अपना तो इनको बोलते है license bands और unlicensed bands कौन से होते हैं can be used by all kinds of devices however the devices must still confirm to the rule set up by the regulator agency जैसे कि आपके छोटे-छोटे जो wireless के घर में connection लगे हुए है जब आप mobile पर hotspot बनाते हैं तो वो भी एक frequency होती है बट इनकी range इतनी नहीं होती है तो इसलिए इनको unlicensed frequency unlicensed band बोल दिया जाता है ठीक है तो अब यहां पर अगर आप देखिए तो इसके कुछ networks होते हैं wireless के भी न तो आपने अभी तक मैंने आपको बताया कि लैन होता है वैन होता है सम्थिंग राइट तो ऐसी क्या होता है यहां पर पैन होता है परस्नल एरिया नेटोग Bluetooth से कभी डेटा ट्रांसवर किया बाट टाइम पहले किया होगा तो इसको हम परस्नल एरिया नेटोग बोल देतना और Bluetooth का स्टेंडर के 802.15.3 तो यह एक IEEE स्टेंडर कोड है यह 1 MBPS से कम स्पीड पर डेटा ट्रांसवर करता था जो रेंज थी इसकी बड़ी छोटी थी और इसको पियर टूपियर मतलब पियर टूपियर मतलब कोई एक डिवैस से दूसरा सेम डिवैस जैसे मोबाइल से मोबाइ डेटा भेज रहा है लापटाप से लापटाप तो यह पियर टूपियर थी इसमें कोई सर्वर वगरा ऐसा कुछ नहीं था जो लोकल एरे नेटवक होता आपका इसकी रेंज ज्यादा होती है वारलेस के केस में और इसकी स्पीड 54 MBPS तक चली जाती है hasn लागत गे कमपनेरिश डेंज होती है इसकी और छोटी कमपने जैसे कोई भी प्रोडेक्ट बेसर कंपनी डामठ ठीक है है मतलब जो नेटवरकींं नहीं है प्रडेक्ट बेसर कंपनी जए तो वह अपने डेटोक में लोकलिन एरे याठ चलाती है एक होती है मेट्रपॉलिटे नेरिया नेटवर्ग जैसे कोई सर्विस प्रोइडर है ठीक है जैसे एटा लो गया बी एसनल हो गया राइट मेरी स्लाइड्स रूगी दो मिनिट दुबारा उपन कर लेते हैं हुआ है हरी शंक्तर क्लास में हो तुमारे यह यह ओफिस का इशू रिजॉल नहीं हुआ यह अपने आप बंद हो जाता है चलते चलते क्या आई हाँ जी कहां थे हम हाँ तो जो मेटर पॉलिटर नेरी नेटवर्क वायरलेस होते हैं यह मतलब आपके सर्विस प्रेडर्स हैं जैसे बी एसनल हो गया या फिर कोई ऐसी कंपनी जो वायरलेस सिगनल से आपके घर पे इंटरनेट पुचा रही है तो उसको मेटर पॉलिटर अपको पता ही है जैसे जी ओ हो गया ठीक है या फिर एटल हो गया यह आपको क्या करने जी एसम सेटलाइट के थूँ आपको कनेक्शन दे रहे हैं तो इसकी स्पीड जैसे पुरानी सलाइड है तो दो एमवीपेस दिखार किये बट आज कल 4G 5G आ गया है तो यह वायरलेस ह है जो हम पढ़ यह है जैसे जो हम फोकस करेंगे पढ़्ँपर क्योंकि पूरा वाइव अरिये नेटवर्क आप आपको वो पढ़ना पड़ेगा टेली कॉम क्योंकि टेली कॉम से रिलेटिड है आपका पूरा वायरलेस वैन हमें जो फोकस करना है वो लोकल एरिये नेटवर्क करना है वायरलेस का दाट इस मतलब जो मुस्टली सब जगा यूज होता है राइट तो आपके वायरलेस के आप्टाप वायरलेस हो जाता था बट आज की कम्प्यूटर के अंदर ये चिप्स भी आती है और एक्स्ट्रा चिप भी होती है रेडियो फेक्वेंसी को और ये डॉंगल टाइप भी आता है जो वायरलेस रेंज फैक्टा राइट तो बहुत सारे डिवाइस आते हैं जिससे आपका डिवाइस वायरलेस पकड़ता है है तो होता कहें कम्पनी का सिनारियो ठीक है तो यह आप आज कल तो ड्रेक्टी कंपनी ये इन दोनों डिवायस का कॉम्बो देती है मतलब आपको पहले के टाइम में थोड़से आक से पांस साल पहले जाओ तो क्या होता था अभी गई कंपणी जैसी करती हैं तो सर्विस प्रोइटर तुम्हें एक शिंपल मॉडम देगा वायरलेस निए होगा पिर मॉडम के साथ तुमें एक वायरलेस डिवाइस खरीद और लगसा ऐसा एक डंडेवाला दो डंडे वाले ठीक है तो आपका डिवाइस फिर वायरलेस होता ठीक है तो ऐसे आपके डिवाइस वायरलस होते हैं तो आज किल क्या होता है आपके जैसे मैंने आपको डिवाइस लॉग इन किया हुए तो इसी के अंदर मोड़ा में इसी के अंदर वायरलस है तो इन डिवाइस को हम क्या कहा देते हैं एडी एसल बोल देते हैं तो जैसे यह प्रोड़क्ट टाइप है या कुछ भी हाँ जी तो इनको एडी एसल बोल देते हैं और स्मेट्रिक डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन क्या फुल्फोम होती है अस्मेट्रिक डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन और आज के लिए प्लस टू करके यह कुछ नया वर्जन है ठीक है तो इसका मतलब इतना कोई पूछेगा नहीं आपसे यह बड़े ही लो लेवल के डिवैसीज होते हैं मतलब यह फिल्ड इंजीनियर प्रश्या कुछ भी जैदिव क्या हुआ बार बर करेंक्ट हो रहे हुँ ठीक है ठीक है फिक्स करो उसे ओके तो अब यहां पर वायरलस का मैं आपको दिखा रहा हूं अग आपने कभी लाप्तॉप से लाप्तॉप वायरलस कनेक्ट किया कभी डिवैस अगर नहीं किया तो किवाय करना यूटफ पर भूत वीडियोगस है इसको बोलते हैं लाप्तॉप पे होउटसपॉट बनाना हम तो गेम्स वगरा खेलते थे तो मल्टी प्लेयर गेम्स किसी ने खेली हों तो उसको शायद पता होगा कैसे करते हैं तो नहीं तो आप अपने बहुत सारे सॉफ्टेर आते हैं यहां पर आप गूगल कर सकते हैं एक बड़ा फेमस है क्या आनम उसका यह कनेक्तिफाई ठीक है तो कनेक्तिफाई आप अपने कंप्यूटर मतलब आप अपने कंप्यूटर को वार्लेस राउटर बना सकते ही जैसे मेरे लाप्टप में अभी इथरनेट केबल आ रही है मैं चाहता हूँ कि अब मेरे मुबाइल पर वो कनेक्शन चले है ना कहीं जगा ऐसा होता है मानलों ओफिस में भी हो तुम और ओफिस में अगर किसी के कंपनी में आप लैन केबल पर और अपने मुबाइल में इंटरनेट चलाना है तो आप क्या कर सकते हैं यह टूल होते हैं कनेक्टिफ है तो यह लैन केबल को वारलेस में कनवर्ट कर देंगे ठीक है तो इसके फ्री वर्जिन भी आता है और एक इसका पेड का बता रहा है lifetime access 2000 का पहले तो बड़े 200-200-300-300 में थे नहीं तो फ्री में भी इनका है पर फ्री की कुछ limit है शायद पता नहीं कि एक घंटा ही चलेगा दो घंटे देख लेना आप क्या है तो ऐसे ad hoc connection बनाते हैं तो एक computer से दूसरे computer में तो इसको हम बोल देते हैं ad hoc connection या इसको बोल देते हैं IBSS IBSS की full form क्या होती है independent क्या होती है independent बेसिक सर्विस सेट ठीक है इन्डीपेंडेंट बेसिक सर्विस यह तो वैसे रट्टा मारने वाली बात होगी तो इतना किसी को ध्यान नहीं रहता ठीक है तो यह इस connection को आप add hoc या IBSS बोल सकते हो इसके बाद क्या होता है आपकी company में अगर एक wireless device है मतलब अगर यहां पर तो आपका कोई भी wireless device निया computer कोई wireless बनाया है इस connection को ad hoc कहेंगे जिस connection में आपको एक wireless device लग गया है जैसे मेरे इस time जो मेरा जहां मैं पढ़ा रहा हूँ यह BSS है basic service set basic service set this is a BSS network यहां पर क्या हो रह आप टॉब मोबाइल कनेक्ट हो रहे है client to AP ठीक है तो इसको बोलते basic service set और company में क्या होता है ESS होता है ESS क्या होता है मतलब आप एक ही जगह पर हैं फिर आप cafeteria में चलेगे फिर first floor पर चलेगे बट आपका wireless network हर जगह पर है उसी नाम से जिसे networking करके company का wireless network है तो आप चाहे ground पर जाओ चाहे फर्स्ट पर जाओ और cafeteria में बैठो हर जगह आपको आपका wireless connection दीखेगा तो इसको बोलते ESS extended service set ठीक है तो इसको ESS बोलते जहां एक से राधा access point आपके लग जाते हैं ठीक है जी तो यह लिखा हुए full forming का तो यह आपको मैं PPT's दे दूँँगा तो IBSS, BSS और ESS जहां पर एक से राधा access point होते हैं तो companies में ESS, घरों में BSS और gaming, gaming, local connection के लिए ad hoc तो wireless की अगर theory की बात करें किसी को याद नहीं रहती बट wireless का standard का 802.11 यह याद रखना इसके तीन-चार mode हैं जो आज क्याल चल रहे हैं A, B, G यह थोड़े पुराने हैं जो latest वाले होते हैं यह last वाले हैं 802.11N और 11AC अगर आप देखें हैं यहाँ पर speed का फरक है, यहाँ 108 MBPS और यह 802.11AC करके जो है यह 1.3GB मतलब 1GB तक का connection wireless पर सपोर्ट करता है तो जो सबसे most popular अभी चल रहा मार्केट में that is 802.11N तो अभी मेरा जो मैं आपको device दिखा रहा था 192 वाला अगर आप यह wireless की setting में जाएंगे तो आपको यहाँ setting दिख रहा है देखो B, G, B, G, N तो B, G, N मतलब यह B को भी support करता है, G को भी N को भी तो मतलब कहीं बाट जो device होते हैं वो wireless जैसे router हैं और कहीं बार laptop वगरा वो support नहीं कर दिया कुछ भी ठीक है तो अब फरक क्या है इनकी frequencies पे जो A वाला है band वो 5 GHz frequency पे काम करता है वो B, G, N है यह 2.4 पे काम करते हैं इनकी frequency कम है अब B में problem कहा है speed कम है 11 Mbps जी में भी 54 Mbps है पर जो N है इसकी speed आपकी 108 Mbps तक चली जाती है और यह 2.4 GHz और 5 GHz दोनों पे काम करता है और ऐसी जो भी latest वाला यह भी ऐसी करता है बट इसकी speed है 1.3 Gbps तो अब इसका wireless का जो levels है यह ना किसे अंदर यह दिख रहे हैं आपको channel होते हैं दिख रहे हैं 1,2,3,4,5,13 तक channel दिख रहे हैं अब channel क्या होते हैं channel होती है frequency कि कितनी frequency पे आप data मान लो एक wifi आपने इधर लगा दिया एक इधर लगा दिया ठीक है मान लो आपकी company में यहां पर एक wireless लगा दिया और एक इधर लगा दिया तो आपको channel है ने ऐसे रखने है मतलब जया तो one रखोगे तो six रखना पड़ेगा दूसरे का और तीन है तो ऐसे रखना पड़ेगा मतलब ऐसे setup करोगे कि एक wireless यहां पर हमालो यह हमारा एक room है तो आपका दूसरा वाला यहां पर 11 होना चीए यहां one मतलब one के साथ one नहीं मैच होना चीए channel six के साथ six नहीं तो क्या होते है wireless signal disturb होते हैं यहां पर आप देखें यह अगर आप बार देख रहे हो अगर आप यहा तक जाता है अगर आप one वाला दूसरी side भी one ले लोगे ना तो signal क्या हो जेगा ऐसे हो जेगा ओवरलाप हो जेगा है ना तो मतलब issues आएंगे आपको signaling में वह वह तो इसलिए क्या होता है company का scenario अच्छा बनाने के लिए अगर आप इस side channel one पे काम कर रहे हो तो दूसरा आपक घर के आसपास आपको लगता है कि wireless signal मेरे दिक्कत हो रही है तो आप यहां से channel auto पे डाल दो या फिर आप यहां से manual one पे आप दूसरे भी दे सकता है दो भी दे दो चार भी दे दो पर दो चार दोगे तो क्या होगा जातर companies में क्या होता है या तो वन होता है गरों में भी ठ कि यहां से start हो रहा ना ऐसे तो छे साथ पे हां तो छे और ग्यारा ही यूज होता है दे रेश कह रहे हैं इनको wireless में किया होगा काम इन्हों ने इसलिए बता रहे होंगे तो यहां पर जो one signal है और यह six signal और यह 11 है तो आपको अलग-लग रखने है नहीं तो अगर आप one दे दोगे और इधर तीन पे चल रहा है तो आपका यह overlap बहुत होगा और इससे issues आते है और यह companies में इसलिए भी बहुत better रहता है कि roaming क्या होती है आपको पता ही है जैसे एक state से हम दूसरी state में जाते है roaming तो ऐसी होता है ऐसे भी company में जब आप अपना laptop लेके घुसोगे तो थोड़ा सा overlap होना भी ज़रूरी है अगर आप overlap ही नहीं करोगे अगर ऐसे आपका signal हुआ तो हो सकता है यहां पर यह बीच का midpoint है यहां पर laptop लेका है तो connection ही drop हो गया तो इसल अपने में वो six channel connect हो जाए फिर यहां पर वो six चले जैसी इधर आए तो 11 पर connect हो जाए तो ऐसे बंदा मूव कर सकता है इसको आप channels बोल सकते हैं तो मैं माई को कर रहा हूँ अब आज ही नहीं आरी जोर से बोलो अब आज ही नहीं आरी माई के अंदर भुसके बोलो हाँ जी कोई गोशन नहीं भी है तो बोल लिया करो न नहीं है तो चैनल चेंज करेंगे तो frequency जाती है कि क्या होता है चैनल से रेडियो फ्रिक्वेंशी है है यह 2.4 frequency spectrum है मतलब एक रेंज है यह चैनल 1 की यह दूसरे रेंज है एक्च्वल में होता कि आप वायरलेस के अंदर ना आपके दो तरीकी की चीज़े होती हैं मैंने भी कहीं पढ़ा था इस बुक्स में नहीं मिलेंगी आपको तो एक बीकन्स और प्रोब्स होते हैं मतलब आपके डिवाइस को कैसे पता चलता है आपके कंप्यूटर को कैसे पता चलता है कि वायरलेस सिगनल मुझे मिल रहा है तो जो आपके एक्सेस पॉइंट होते हैं यह क्या करते हैं यह जो लट्ट अप होते हैं आपके यह क्या करते हैं प्रोब भीसनेक्स जब मैं आपके यहां पर कनेक्ट करता हूं वायरलेस तो ये जो मुझे दिखर रहा है न या ये क्यून दिखर dein डिवेइस को क्योंकि ये जो लाटट अब होता है है इसको प्रोब रिक्वेस्ट भीच्ट भीजर है कौंसी रिक्वेस्ट ठूल पूर ये जो अपने सिगनल सेंकता है इसको क्या बोलते है बीकंस तो तभी इसको पता चलता है अच्छा मुझे वायरलेस से कनेक्ट होने है तो और इसके साथ साथ यह मतलब आप डिजिटल लेक्ट्रानिक्स होगर हमें ज्यादा घूसेंगे तो आपको यह और ज्यादा डिटेल में पढ़ सकता है वायरलेस नेट्वक्स होगर हमें जाओगे तो पता चल जाएगा आपको क्या होता है ठीक है और एक चीज़ और आपके पूरे स्लेबस में वायरलेस है भी नहीं है यह सिरफ वायरलेस कंट्रोलर क्या होता है यह बताना था बड़ मैं पूरा वायरलेस पढ़ा रहूं क्योंकि यह पहले से सीचने में था बड़ जब इन्होंने हटा दिया है पूरा वायरलेस क्योंकि इनको इन्होंने पूरा वायरलेस अपना सीचने वायरलेस में डाल दिया पहले राउटिंग में भी ठीक ठाक होता था थोड़ा थोड़ा मतलब जाता नहीं ठीक है अब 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 इन्होंने पूरा वायर पर काम करोगे तब आपको wireless की certifications करनी है CCNA wireless CCNP wireless like market में security wireless काफी demanding है second priority पर collaboration और डीटा सेंटर wireless भी हर जगा हर company में mostly होता है और security भी mostly होता है routing switching तो ही बेस ठीक है तो आपको अपना wireless भी strong रखना है अगर आप product बेसे की market में product based companies जाद है जैसे डावर हिंदुस्तान लीवर ठीक है ऐसे मतलब बहुत companies product based है तो यहाँ पर क्या होता है देखो router होंगे switch होंगे wireless होगा यहां फिर firewalls होंगे यहारे कौन spanning tree protocol की बाते कर रहा है क्लास में क्यों आयो फिर इस पैनिंग ट्री प्रोटोकोल की बाते सुन रही है आप लोगों को यह स्टीपी पढ़ा रहा है किसी को मेरा पढ़ा के चीता बन रहा ओफिस में है कि अधिए जो है उसका बीगों से या से पैसे ही code दे दिया है कोई भी नंबर आया से नहीं मतलब रिजिस्ट्रेशन्स हो रखी है इनकी ना मतलब यह code होता है है मतलब हर एक स्टेंडर्ड होता है इनका मतलब जब आपके रिसर्च पेपर त्यार होते हैं हर एक आई ट्रिपली कोड होते हैं कि यह इनकी ना कोड होते हैं मतलब जो टेंडर्ड होते हैं जीसे हुआ सही मॉडल है टीचीप आई पीचेंडर्ड तो हरे इन स्टेंडर्ड को फॉलो करेंगे सारे डिवाइसे मार्किट में वायरलेस का डिवाइस खरीदने जाते हो तो पीछे लिगा होता ना आई टी एफ यह रिजिस्टर्ड प्रोड़क्ट है ऐसे तो मार्क गवर्मेंट अप्रूब भी नहीं करेंगे उसको तो यह कुछ बड़ी और्गनेशन है यहां से वो रिजिस्टर्ड होन तो इसके अंदर एक चीज होती है जिसको बोलते है डायरेक्ट सिक्वेंस स्प्रेड स्पेक्ट्रम डी ट्रिपल एस डिरेक्ट सिक्वेंस स्पेक्ट्रम हां जी माइक ओफ करता सार आँ ठीक है यह पता लग जेने एक पर तो जिसको जाड़े पकड़के एक से जिटा चू अब उसने भी कर दिया देखो इनकी चलो मैं कर रहा हूं फिर बीटिक है तो यहां पर डारेक्ट सिक्वेंस स्प्रेड स्पेक्ट्रम क्या होता है कोई भी डिवाइस ठीक है जितना जितना दूर जाता है उसकी स्पीड उतनी ही कम होती रहती है जैसे अलग-लग स्टेंडर्ड है जैसे मैं आपको यहां पर एक बी का बत करूँ तो जैसे यह मीटर्स हैं 50 मीटर 100 फीट 150 फीट मीटर करें तो सुरी फीट ठीक है 200 फूट साड़े 300 फीट तो यहां पर 802.11 जब जाता जाता साड़े 300 फीट करता है न तो 11 MB की स्पोर्ट करने वाले डिवे सिरफ 1 MB की स्पीड आईगी यहां पर देखो 54 MBPS है और 300 फीट के बाद इसकी 6 की स्पीड रह जगी तो अगर आपकी एक रूम में वायरलेस है दूसरे रूम में जाके कहीं बार आपको लगेगा यूट्यूब स्लो चल रहा है सिगनल कम हो रहे हैं तो वो यह सीग फंडे को बोलता है वो डारेक्ट सीक पावर ओवर इथरनेट तो यह डिवाइस आपको स्पेशली खरीजने पड़ते हैं जिसे मार्केट में एक स्विच यह है मालों यह एक लाख रुपे का आता है तो जो पावर वाले हैं ना वो वन प्रेंट थी के होंगे वाला कुछ एक डिफरेंस होता है हर एक पोर्ट से उनको पावर भी मिलती है दूसरे डिवैसी को तो व ठीक है तो यह वायरलस के आगे के डिवैस दिखा रहा है यह वायरलस सिगनल भेजने के लिए तो यह यह तो इनको डारेक्टे के पावर इंजेक्टर आता है मतलब पावर कोड में लगाओगे तब यह लगाओगे यह फिर क्या होता है कंप यह डारेक्टी स्विच के जैसे मैं यह पी योई भी दिखा दूँँ यह पावर इंजेक्टर है नॉर्मल एक पावर पी योई भी आता है जिससे आपको सिगनल मिल जाता है और मतलब आपको केवल लगानी और पावर आ जाएगी उस दिवाइस में तो डिवाइसे के अंदर इन सिगनल इनके अंदर ही इनसे ही पावर मिल जाती एक्सेस इसको पावर ओवर एँफन इडवोल जेते हैं तो इसके बाद हम देखते हैं तो यहां पर कोई भी घिवाइसस पॉइंट से गनेक्ट होते हैं तो वाइरलेस के अंदर एक CSMA CBD होता है तो CSMA CD मतलब क्या है, कि अगर कोई और data, मतलब listen to ensure that the medium is not busy, पहले चेक करता कि कोई और busy तो नहीं है, मतलब wireless signal और कोई तो नहीं ले रहा है या दे रहा है, उसके बाद फिर एक random time मिलता है, फिर उसमें frame send होता है, ठीक है, इसको हम बाद में भी cover कर सकते हैं, मैं आपको CSMA CD cover क करेंगे, तो CSMA CAV कर सकते हो, ये कुछ नहीं, मैं बताता हूँ, क्या होता है, कोई भी device जब data send करता है, और अगर वो नहीं कर पाता है, ठीक है, या फिर data इकठे किसी ने send कर दिया, मालों, दो devices में, तो क्या होता है, फिर अगली बार से एक random time मिल जाता है, इनको तू अब पांच सेकंड के बद भेज़ेगा, तू दस के बद भेज़ेगा, नहीं तो अगर ये कठे data भेज़ेंगे, तो issue हो जाते हैं, तो उसके बारे में पूरी discussion थी, कि कैसे CSMA CD, avoid होता है, और ये चीज़े, ठीक है, अब आपको wireless network deploy करने है, wireless LAN, ठीक है, तो सबसे पहले अपना चेक करो, कि wire जो connection की है, आपने वो सही है, DHCP, VLAN, internet issues, सब कुछ सही चल रहा है, उसके बाद हम access point खरीदेंगे, उसको configure करेंगे, wireless network में, और फिर subnet mask और ये default gateway सब अगरा देंगे, फिर उसका नाम रखेंगे, क्या रखना है wireless का नाम, फिर wireless के उपर आपको security भी लगा सकते ह ठीक है, और ये ही चीज़े करेंगे आप, तो जैसे कोई भी switch है, तो यहाँ पर देखो, यहाँ प access point लगाया, इसको channel 1 में डाला है, दूसरे access point लगाया, उसको 6 में डाल दिया, तीसरे access point को 11 में डाल दिया, ताकि ये signal एक दूसरे के साथ ना गड़ बढ़ करेंगे, तो access point के जादे तर, जो access point या फिर जो घर में devices होते हैं, इनके GUI होते हैं, graphical user interface, आपको कहीं भी कुछ भी configure, command prompt में कुछ नहीं करना, आप click हो गरा करेंगे और सारी settings हो गरा हो जाती है, तो जैसे मैंने आपको दिखाया था, वो क्या था, GUI था, तो WLAN Client क्या होता है, जो भी device wireless signal दिखाता है, जो भी probes भी हिस्ता है, जैसे मैंने आपको बताया था, तो वो सारे WLAN Client हो जाते हैं, अब इसके अंदर security की अगर हम बात करें, वाइरलेस मेंने अगर हम security की बात करें, तो सबसे पहले normal एक होता है कि password ही नहीं लगाया, open access बोल देते हैं, उसके जिसमें password ही नहीं लगाते हैं, इसके बाद WEP होता है, wired equivalent privacy, क्या होता है, wired equivalent privacy, तो ये बिल्कुल भी strong नहीं है, ये आप 15 मिनिट में wireless hack हो जाता है, ठीक है, तो जब मैं नहीं लगाना चाहता था, तो मैं बहुत लोगों के WEP तोड़े, ठीक है, तो बहुत easy होते हैं, कोई भी वीडियो देखोगे आप YouTube पे, तो WEP बड़े easily से तूट जाता है, बट आज कल के सबी devices WPA2 पर है, जो आज कल चल रहा है, तो WPA भी strong था, बट इतना नह प्रोटोकल है, जिसको 802.1x बोलते हैं, .1x प्रोटोकल, जिससे user authenticate उड़ता है, कि हाँ भी सही बंदा है नहीं है, तो यहाँ पर यह कुछ security थे, तो इसके अंदर algorithms भी बहुत होते हैं, जैसे TKIP, यह आप wireless जब configure करोगे न, या अपने devices, तो आपको यहाँ पर मैं दिख आता हूँ, जब आपना कोई office का या कहीं का device और configure करोगे, तो यहाँ पर आप देख रहे हो, चैनल तो दिवता दिया मैंने, हाँ यह रहा, तो WP encryption आती है, TKIP और AES, तो यह दोनों काफी अच्छी encryption है, तो TKIP क्योते हैं, TKIP क्योते हैं, TKIP क्योते हैं, TKIP क्योते हैं, T Temporal Key Integrity Protocol, और AES की होते हैं, Advanced Encryption Standard, Temporal Key Integrity Protocol, और AES की होते हैं, Advanced Encryption Standard, Advanced Encryption Standard, तो यह दोनों ही securities बैटर हैं, आज की डेट में, अगर आपको wireless network hack होने से बचाना है, तो इसके अंदर इतनी easily नहीं होती है, crack करनी है, यह चीज़ें, क्योंकि इसमें जादा आपकी वो तो यहां से देखो, wireless के अंदर software भी है, आप चाहते हो कि सिरफ उसी Mac address को block करना है, आपने इस Wi-Fi पर, ठीक है, तो आप वो भी कर सकते हो, तो कुछ एक wireless के issues आते हैं आपके companies में scenario में, तो जैसे channel 1 पर है, यह channel 2 पर है, तो मैंने आपको बताता है channel 1 है, तो दूसरे से channel 6 या 11 हो, तो यह चीज़ें आप troubleshoot कर सकते हैं, अगर आपको user complaint कर रहे हैं, कि wireless connectivity issues हो रहे हैं, तो अगर आप कोई ticket अगर आती है, आपको companies में जब काम करें, तो wireless के अगर ऐसे issues होते हैं, तो आप जो access point होते हैं, वो अपने चेक कर सकते हैं, कौन से, उसमें है, क्योंकि channel 1 और 2 में बहुत जादा overlap हो रहा है, तो same frequency के अंदर आ रहे हैं, तो इसलिए आपको channel 1 है, तो दूसरा 6 पर रखें उसे, यहाँ पर settings में जाईए और 6 पर उसे configure कर दें, तो जिसको wireless का लगता है, तो अपने producer के भी देख लो channel कौन से हैं, अब अपने producer के कैसे देखोगे, मानलो अगर आप दिल्ली जैसे area में रह रहे हुए, कहीं पर जहां पर बहुत तो यह software होते हैं, जैसे insider, और ठीक है, तो यह software जब आप install कर लोगे, मैं करना नहीं चाहता है, इसलिए मैं दिखा नहीं रहा। तो guys, अगर आप यहां देख रहे हो, तो यह सब के wireless के नाम आ रहे हैं, जैसे आपके पडोस में कोई है या something, ठीक है, तो यह सब के tool जब डालोगे न, INSSIDAR, ठीक है, insider करके, तो यह जो नाम दिखा रहे हैं, तो यहां इनके channel भी दिखा रहे हैं, तो यह भी one पे है, अब यह चार डिवाइस छे पे हैं, तो मतलब one है, one है, और यह इतने सारे डिवाइस हैं, ओवरलाप हो रहे हैं, तो आप भी छे पे हो, तो गलत है, तो बेस्ट क्या है, इस ताम आपने डिवाइस को 11 पे रखना, right, क्योंकि one और six के काफी सारे हैं, तो 11 का कोई नहीं है, तो अपने वाइरलस डिवाइस को 11 पे डाल दो, तो उससे आप देखिएगा कि फरक लगा आपको, है ना, तो इससे इशू भी नहीं आते हैं, आपके और स्पीड वगरा थोड़ी इंप्रूव होती है, तो और दूसरा इशू कहा है, माइक्रोवेव, कोडलेस फोन्स, यह वा करता है, कोई गादा इशू आया, कोडलेस फोन यहीं साइड में रखा वाइबी, पुरानो जो, इसके बाद रेडियो फ्रिक्वेंसिस के वो होते हैं, कि कहां कहां तक मतलब इशू जाते हैं, या दूसरे वाइरलस के डिवैसी, जो मैंने आभी आपको चेक करके बता है, और कहीं बार क्या होता है, आप ऐसी जगह लगा देते हो, मालो यह तो आपने इस रूम में लगा दिया, दूसरा काफी दूर लगा दिया, अब बीच में क्या हो रहा है, ना तो इसकी रेंज आ रही है, तो ओवरलाप होना थोड़ा सा जरूरी भी है, तो चैनल अलग-लग होने चीए, बट ओवरलाप होना चीए, जैसे रॉंग डिस्टेंस कॉन्फिगर किया हो, इसके अंदर, तो इसको दस से पंदरा प्रसेंट ओवरलाप होना ज़रूरी है, नहीं तो कनेक्शन आपका ड्रॉप हो जाएगा, तो आपको पता ही है क्या होता है, जब यह जो कम्पूटर होते हैं, यह पहले रिक्वेस्ट कनेक्ट की, यहां पर आप वायरलेस कनेक्ट को क्लिक करते हैं, पासवड अगर डालते हैं, फिर एक्सेस पॉइंट उसे चेक करता है कि हां भी सही है नहीं है, और यह क्लाइंट प्रवाइड ऑफेंटीकेशन जैसे आप पास्वाड दावरा देते हों तो गलत अगर पासवाड देते हैं तो क्या होता है रिजएक्ट हो जाती है परमीशन को क्नेक्षिंच कनेक्टी नहीं हो पाता है और भी अगर आपको लग रहा है है को रहा है सम्धिंग तो डवली पी से डवली पी टू या फिर थोड़ा एडवांस इंक्रिप्शन वाला कर लीजिए जिससे कोई भी है को रहा नहीं कर पाएगा राइट अजी कोई कोश्यन थो नहीं लग रहा वारलेस नहीं तो नहीं लग रहा वारलेस नहीं तो नहीं तो बड़ा बॉरिंग लगता प्रक्राइब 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 अजी अब आगे आ जाईए आज तुमारी क्लास बड़ी है थोड़ी यहरे नोट्स कहां से बंद होते हैं यह अजी यहरे थोड़ी यहरे प्रक्राइब प्रण क्या होगे बीविडियों में ओक्ये तो इधर आए तो आपके कंपनीज में क्या होता है देखिए तो बहुत सारे वायरलस डिवाइस हैं जिसे सिस्को ना ऐसी आपकी एक कंपनी अरूबा तो ये भी बड़ी फेमस है और बहुत सारे डिवाइस अरूबा के यूज करते हैं अरूबा नेटवरक्स लिख लो ऐसे तो पता नहीं आइलेंड आ गया है तो अरूबा नेटवरक्स लिखोगे तो आपको बहुत सारे अरूबा के डिवाइसे जा कुछ भी और इमेजेज या इधर जाएंगा तो अरूबा के भी बहुत सारे डिवाइसेज आते हैं बहुत कंपनीज अरूबा को यूज करती हैं अरूबा अरूबा को एच्पी ने खरीग लिया था अभी थोड़े टाइम पर तो यहां पर तो सिस्को के बहुत सारे मॉडल आते हैं अक्सस पॉइंट के बलब 1100, 1130, 1200, 1230 तो आप गूगल कर सकते हैं अब यह शायद स्लाइड पुरानी नव तो सिस्को एक्सस पॉइंट तो गूगल करें और सिस्को के वायरलेस एक्सस पॉइंट में जाके आप अपना कंपारिजन कर सकते हैं कि कौन कौन से हैं दिख रहे हैं आपको एरोनेट 1815 या जो भी हैं ठीक है यह 500 सीरीज एक्सस पॉइंट हो गए इन सब की कुछ अलगलग रेंजिस वगरा होती हैं और यह आउटडोर के लिए भी आगया मतलब बारीश हो गरा है बाहर भी लगा अफिस के ठीक है और यहां आप क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे सुलीशन मिल जाएंगे कि क्या चिए 500 से रादा यूजर हैं आपकी आफिस में तो यह वरे अगर आपकी कंपनी में पंदरा सु से रादा यूजर हैं तो आप एरोनेट 3800 सीरीज यह डिवाइस लगाईए तो सबके अलग-लग फंडे हैं और कुछ फीचर सेट हैं सबके अंदर अंदर तो आपके यहां पर एक चीज़ होती है देखिए एक तो होता है कि यह वाइफाय आपने लगाई और वाइफाय कनवर्ट हो गया मतल्या जैसे गहर में होता है आपके यह फिर एक ओफिस में कि स्विच लगाया और स्विच के सात्थ यह switch है और switch के साथ यहां पर वाय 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 फाय access point लगा दिया इसके अंदर नाम रख दिया यह range factor है यह मतलब अगर आप इसमें कुछ changes होते हैं आपको इसी के अंदर आके करने हैं पड़ेंगे changes मतलब इनको आप stand alone बोल देते हैं मतलब यह खुद में अपने आप में ही configure करेंगे इनका कोई वह नहीं है कि central point मालों की company में अब 1500 यूजर है ठीक है यूजर हैं तो मतलब आपके बहुत सारे devices लगे होंगे access point लगे होंगे तो ऐसा भी तो हो सकते हैं आप एक ही जगा से इसे maintain करें तो इसलिए एक device है इसको का जिसको wireless LAN controller बोल देते हैं WLAN controller और इसको companies में WLC बोल देते हैं तो यह जो access point होते हैं stand alone नहीं होते हैं lightweight access point होते हैं lightweight access point लेने पड़ेंगे आपको तो आप जब यहां पर google करेंगे या कुछ भी तो सिसको light weight access point मारेंगे सर्च तो light weight access point के बारे में आपको पता चल जाएगा थोड़ा बहुत तो इसको का जिसे arrow net 1000 है तो यह WLC के ऊपर चल सकता है तो आपके सिसको के devices बहुत आते हैं WLC बगरा तो उनके through मतलब सारे devices वहीं से manage कर सकते हैं WLC से हर ब्रांच के अंदर आप WLC लगाओ और जितने भी आपकी कंपमान लोब क्या है आपकी office में कम से कम यह 50-60 लगे हुए तो बीच में कोई एक office के cafeteria वाला खराब हो गया तो आप है ना तो issue हो सकता है कि कौन सा खराब हो गया easy से उससे troubleshoot नहीं कर पाएंगे तो डव्लू लाइन कंट्रोलर में login करोगे चेक कर लोगे कि पचास के पचास सही चल रहे है नहीं चल रहे है ठीक है दाट इस डव्लू एल्सी तो इसके अंदर बिसिकली ऑथेंटिकेशन पासवर्ड और एक प्रोटोकोल होता है एल्डेप ल्डव्लू एप करके बोलते हैं डव्लू एल्डव्लू एपीटी टैनल बन जाती है ठीक है तो वायरलस कंट्रोलर के अंदर आप बहुत सारे मतला अलगलग वी लेंस बना सकते हैं ठीक है हर एक एकसस पॉंट को अधूछ वी लेंस में भी डाल सकते हैं बहुत सारे फीचर होते हैं के अंदर यहां पर अगर आप देखें एकसेस पॉंट तो डव्लू एकसेश मेंट के अंदर आप बहुत सारे तो यह जो इनके बीच में जो जो वार्लेस कंट्रोलर होता है और यह जो लाइट वेट एक्सेस पॉइंट होते हैं यह करके प्रोटोकॉल होता है इसकी वज़र से आपस में कनेक्ट होते हैं यह तो हो गया एक नॉर्मल कंपनी के लिए है ना यह क्या हो गया एक नॉर्मल कंपनी के लिए हो गया और आप कंपनी में जब आप यह सेनेरियो बना रहे हो वायरलेस कंट्रोलर का तो इसके अंदर बहुत सारे वायरलेस कंट्रोलर है और अगर आपका एक डाउन हो जाता है तो भी दूसरे की आप दूसरे से यूजर सकते हैं तो single point of failure नहीं है यहां पर तो WLAN controller लगा दिया और एक जगह पर दो दो तीन तीन एक्सस point आप लगा सकते हैं और companies क्या करती हैं बड़ी बड़ी companies तो वो wireless link controller अगर फेल हो गया पूरा का वाय फै बैड़ देगा तो company क्या करती है wireless link controller भी एक एक दो दो तीन तीन अपनी मर्दी के साब से आप WLC भी उतने लगा सकते हैं primary controller और secondary controller network में हर चीज़ का backup होता है अच्छी company में तो बहुत सारे wireless के model आते हैं WLC के चौरी सो दो हजार ठीक है तो आप WLC model चेक कर सकते हैं Cisco WLC तो यहां पर wireless link plan controller पर जाएंगे और यहां पर इनके भी बहुत सारे model है देखो 8540 wireless link controller ठीक है और यह speed इसकी इतनी है 64000 user तक connect हो सकते हैं 6000 branches आपस में connect कर लो यह 5520 है 20,000 user तक wireless के जो user हैं वो इसके थू जा सकते हैं यह एक normal device है जहां पर 75 access point connect कर सकते हो इसमें 1500 access point और इस device के साथ 6000 access point आप connect कर सकते हो इतनी limitation होती है इनकी तो company में दो दो तीन तीन लगा लेते हैं कहीं राइट कर अब कुछ एक स्विचिस के अंदर क्या होता है आपने अगर device नहीं लगाना है तो कुछ एक modules भी आते हैं अब अपने switches होगर हमें लगाओगे वही wireless बन सकते हैं wireless service module कहा जेते हैं तो आप अपने router के अंदर भी ऐसे कुछ wireless के card आते हैं तो जैसे एक Cisco car आज कल router से ल रहा है 4400 शीरीज राउटर है तो अगर इसके अंदर मतलब इसका image दिखाव में आपको ऐसा एक router है यह कुछ latest router हैं जिसको की तरह से 4344 एंडेड आ राउट वायरलेस वायरलेस के साथ मतलब ऐसा को एक सब्सक्राइब यह बहुत सारे cards होते हैं हर एक device के cards होते हैं मतलब by default आप device लेते हो न तो यह तरह से के normal है मतलब बिल्कुली normal काम करेगा अगर आपको इस router को voice के लिए यूज करने हैं या फिर company के circuits के लिए यूज करना है वायरलेस वैन के लिए उस करना है 3D 4G IT ऐसी चीज़ों के लिए अगर आप service provider रहें ठीक है तो ऐसी चीज़ों के लिए अगर आपने connect करने हैं तो आपको यह वाले modules खरीदने पड़ते हैं जो आपके devices के पीछे लगते हैं तो जो भी पर आप कुछ भी modify करते रहो तो वैसी यह devices है इन जैसी आपकी requirement हो उससाब से आप अपने devices को modify कर सकते हैं बहुत सारे इंटरफेस और modules साते router के switches के तो जो भी आपके company में लगे हैं तो वह आप देख सकते हैं तो indoor access point होते हैं और outdoor होते हैं ठीक है एक rugged करके devices हैं तो बहुत सारा है wireless अब mainly बहुत बड़ी company है ना तो Cisco का एक tool है जिसको पहले बोलते थे Cisco wireless control system WCS बट आज कल इसको बोलते थे Cisco Prime अगर आप Cisco Prime इमेजिस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक software देखेगा यहां से पूरा का पूरा wireless control हो सकता है आपकी बड़ी company का और इसके अंदर जितने भी आप यह heat maps होते हैं अगर आप कभी किसी company में जॉब करोगे तो आपको पता चलेंगा तो यहां पर यह बहुत सारे यह ना office का नक्षा बना रख है जो भी architect या जो भी होते हैं उन्होंने एक design बना रख है कि अच्छा यह इसकी seat है यह इसकी seat है इसकी seat है इसके यहां पर access point है यहां पर access point है यहां पर अबमान लोग किसी का call आया कि यहां पर इस area में wireless नहीं चल रहा है तो आप यह software खोलें अच्छा इंडिया में दिल्ली में दिल्ली का office का नक्षा खोलेंगे तो आपको लगेगा अच्छा तिरिया seat number क्या है जो भी user seat number बताएगा उसके महां चेक करेंगे कि range यह नहीं जारी है अगर नहीं जारी तो कोई न कोई wireless जो access point है उसमें issue हो सकता है अगर आपके पास य यह ना होता तो क्या करते हैं आपके पता ही ने चलता आपको कौन सा user है चलो सीट भी पता लगी आप दिल्ली थोड़ी जाओगे ठीक है अगर आप कहीं और बैठे हो तो यह टूल से आप पूरे मतलब जो भी आपकी आपकी company की अगर 5000 branches हैं या 500 branches हैं तो आप यहीं से हीटमैप्स बोलते हैं, हीटमैप्स क्या होते हैं कि किस-किस एरिया में range आरही है डाइन किस एरिया में range नहीं आरही हूं तो पूरे अब वारलेस यहां बैठ है तो आप रिक्वेस्ट कर सकते हो फिर मैनेजर को करेंगे कि हमारे ओफिस में एक और वारलेस लैंड कंट्रोलर लगाओ या फिर एक हमारे में एकसेस पॉइंट लगाओ तो वो रिक्वार्मेंट के कोडिंग अपडेटिड होते रहते ह तो यहां पर दिख रहा है यहां पर यह तक बता देता है कि यह जो एकसेस पॉइंट लगा रहे हैं यहां पर अभी जीरो क्लाइंट है वहलब कोई भी कंप्यूटर यहां क्नेक्टिड नहीं है यहां पर एक क्लाइंट क्नेक्टिड है यहां पर इतने यहां पर इतने तो यासे आप ये चीज़ें कर सकते हो लोकेशन ट्रैकिंग सर्विसी जो मैंने अभी बता इसको इसके अंदर लोकेशन ट्रैकिंग सर्विसी होती है बहुत सारे डिवैसिस को मैनेज कर सकते हैं थर्ड पार्टी एप्लिकेशन के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं तो बहुत ही प्यारा सॉफटर है जिस वायरलेस नेटरोक्स के लिए तो जब आप सीचने वायरलेस वायरलेस वगरा करोगे तो बहुत सारे फीचर है इसके अंदर आप मालो एक वायर जितने भी आपने अप अप्ग्रेट कर सकते हो तो जो मैं प्रोटोकोल आपको बता रहा था यह क्या होता है लाइट वेट एक्सेस पॉइंट प्रोटोकोल होता है जो एपी और वैन कंट्रोलर के बीच में चलता है इन दोनों के बीच में जो कॉम्निकेशन होता है जो कंट्रोलर होता है WLC मैंने पहले आपको एक कंट्रोलर डिवाइस बताया था WLC WLC जिते हैं ही होते हैं सारे WLC वो एक सर्वर के अंदर आप NCS प्राइम जैसा सॉफ्टर डाल दोगे जो मैंने अब यह सॉफ्टर दिखा है तो उसी सॉफ्टर से आपके सारे WLC भी मैनेज हो जेंगे तो हो सकता है एक कंपनी के अंदर 50 WLC है और हर एक WLC के नीचे 500 500 एक्सेस पॉइंट है तो 50 WLC भी नहीं देख सकते है टाइम खराब है तो WLC को मैनेज करने के लिए भी आप प्राइम यूज कर सकते है तो यह जो सॉफ्टर होता है UDP वगरा पे काम कर रहे है 1024 पे ठीक है और डेस्निशन पोर्ट यह यूज करता है वान ट्रिपल टू सम्थिंग डबल टू डबल टू तो लाइट वेट एक्सेस पॉइंट के थ्रू यह आपस में कॉम्निगेट करते है तो आगे काफी लाइक यह मैंने स्लाइट्स होगारा जो लिए हैं यह यह ब्राड़कास कर करता है और यह शुरू में ब्राड़कास करता है जब तक उसको डिवाइस होगरा ना मिल दे तो बहुत सारे फीचर है इसके अंदर स्कूरिटी है मैनेजमेंट है तो ल्डव आपको यह चीज़े प्रवाइड करता है और बहुत सारे डिवाइसे आते हैं ल्डवल्यू ए पी आप करना चाहते हूँ दाट इस सम्धिन डिफरेंट यह तो मोबाइल यूजर्स के लिए आगे यह वाइस से रिलेटेड आगे थोड़ा वोगा डाट इस वोई सोगर आई पी तो आधिंग दिस वेरी इनफ प्रोटोकोल्स कुम ज्यादा और डिफाइन वे में पढ़ते हैं शीच में थोड़ा बहुत ज्यादा नियूस में भी तो क्लियर है सबको कोई कोशन बतार जितना सीचने सीचने किसी का कोशन है कोई सर मेरा इंटर जेनरल से कोशन है पहले ही बता दो इसमें है कोई तो नहीं तो रिकॉर्डिंग बंद करूं नहीं इसमें नहीं जलो ठीक है जाइस थेंक्यू आइस है बोलो इतर दो